कि अब बात करते राइज ओफ नैश्टलिजम इन यूरोप के रिवीजन लेक्चर की तो मेकिंग ओफ नैश्टलिजम इन यूरोप नैश्टलिजम आपने देश बक्ति की भावना को कहते हैं देश के साथ जुड़ा होना जर्मन इटली स्विट्जरलैंड जो थे वो उस टा पूरा एक देश जर्मनी इटली पूरा देश हैं स्विट्जरलैंड पूरा देश है यह उस टाइम पे हिस्सों में बटे होई थे टेरेट्रीज बटी होई थी और हर एक का अपना एलग एक रूलर होता था यह दिद नोट सी थेंसेल्फ आपना कोई क्लेक्टिव जिस थे उनका पहनावा खाना पीना सब चीजों में डिफरेंस था आज के टाइम तो नहीं दिखाई देगा लेकि पहले था ऐसा अरिस्ट्रोक्रेसी कहा गया है जो लैंडेड अरिस्ट्रोक्रेसी ती जिसके पास जमीन थी नॉबलेटी में जो थी वह अरिस्ट्रोक्रेसी यहां पे डॉमिनेंट क्लास थी इस कंटिनेंट का यूरोप में यहां पे इनकी जारा चलती थी और उसके बाद जब तो यह क्या चाहता था कि सभी के साथ एक समान वैवार किया जाए अब बात आती थी लिबरल नेशनलिजम की लिबरल मतलब आज़ाद खयालों का नेशनलिजम ऐसा नेशनलिजम जिसमें डेमोक्रैसी की बात की जाए जिसमें सभी के लिबर्टी की बात की जाए सभी की फ्रीडम की बात की जाए तो लिबरलिजम का मतलब था फ्रीडम फॉर्ट इंडिविज्वल इसके बाद यह विश्वास रखते थे concept of government by consent ऐसी सरकार जो लोगों की सहमती से बने end of autocracy, clerical privileges, किसी बी तरह के विश्वेश अधिकार ना मेले, किसी बी तरह की मनमानी ना चले need of constitution, एक constitution हो जिसमें representative government हो and inviolability of private property और private property को छीना ना जाए सभी की property जो है वो उनके लिए legal हो कोई उस पर अपना अधिकार ना जमाए जैसे राजा महराजा बगारा उस टाइम पर करते थे इसके बाद आया सफ्रेज यानि वोटिंग तो वोटिंग जो रही वो reality नहीं बन पाई फ्रांस में अब तक क्योंकि बहुत सारे लोगों को अभी भी गरीबों को विमन को right to vote नहीं मिला था तो इसलिए struggle चलता रहा throughout the 19th and early 20th century और विमन को right to vote कम मिला 1944 liberalization in economic sphere अब बात करते हैं liberalization economic sphere में economic sphere यानि जो economy थी जो trade होता था वो काफी problematic थाउस समय पे काफी उस पे barrier लगे हुए थे काफी रुकावट है थी तो इन tariff barrier को रुकावटों को हटाया गया currencies जो बहुत सारी थी उनको 30 से 2 कर दिया गया railway का सुधार किया गया और इससे फिर जो economic nationalism है उसने help किया national sentiment को जगाने में तो इसने आजादी के लड़ाई को फिर उग ज़्यादा मजबूत किया जब लोगों के पास पैसा आया ट्रेड वगर अच्छा चला तो लोगों ने अपनी फिर nationalism की जो स्प्रेट थी उसको ज़्यादा मजबूत किया स्टेंदेन किया अब दोबारा महाँ पर एक नए conservatism की शुरुआत हुई तो liberalism, conservatism दोनों एक दूसरे के opposite word है liberalism जा कहता है आजाद खयालों का, conservative कहता है पुराने खयालों का जो नई changes को स्विकार ना करें तो यहाँ पर नई changes को स्विकार नहीं किया गया कब 1815 में जब यहाँ पे Napoleon की defeat होती है तो जैसे Napoleon हारा European government ने मिलकर conservatism को follow किया, churches को ले आए, monarchy को ले आए उसके बाद उनोंने कहा कि यह सब आएंगे लेकिन उसमें कुछ नई changes भी लाएंगे जो Napoleon ने changes लाए थे वो इनको काफी पसंद आए तो जो नोंने Napoleon के जो army थी administration में जो उसके सुधार थे वो सुधार उनोंने agree करके accept किये और उसको अपने conservative ruling में शामिल कर लिया Treaty of Vienna आती है Treaty of Vienna यहाँ पर साइड की जाती 1815 में इसके बाद conservatism को establish करने के लिए Duke Metternich जो था उसने इसको head किया था इसका वो leader बना था Burban dynasty के ruler को यहाँ पर बठा दिया गया France की जो border पे छोटे-छोटे kingdom बना दिये गए ताकि फ्रेंच आर्वी दोबारा देशों पर कंट्रूल ना कर सके जैसे ने पूरेन ने करवाया था तो यह सारे काम यहाँ पर किये गए इसके बाद आए revolutionary's revolutionary's मतलब अब conservative आ गए तो revolutionary आए यह आए यह क्यों कि जो पुरानी सिस्टम को ले आ रहे थे राजर सिस्टम को या फिर किसी चर्च वगारा को तो इसके खिलाफ revolutionary खड़े हो चुके थे 1815 में ठीक है तो आपने ने कहा था मैजनी आ पर आया था मैजनी ने क्या गिया था यंग यूरोप यंग इटली जैसे ग्रूप्स बनाए थे और revolution स्टार्ट की थी तो यह जब revolution में यहाँ पर सबसे पहली आती independence of Greece तो Greece की independence, Greece की आजादी काफी ज्यादा important रही तो यहाँ पर मैटर ने कहता है कि when France sneeze the rest of Europe catch cold जब भी France छीकता है पूरे यूरोप को जखाम हो जाता है इसका मतलब क्या था कि France में जैसे ही revolutionary आये इसका देखा देखी यूरोप इस ने अपना सर उठाना शुरू कर दिया तो इस तरह से का आगया कि France अगर चीकेगा तो पूरे यूरोप को जखाम हो जाएगा क्योंकि कोई चीच फ्रांस से निकलेगी तो वो पूरे यूरोप तक बहुत जल्द फैलेगी तो यूरोप में revolutionary ideologies बड़ी उसके वज़े से जो राजा माराजा बठाई गए थे conservative के उससे उनको हटाया जाने लगा और इस तरह से यहाँ पर फिर Greek War of Independence होती है जिसमें Ottoman Empire के खलाव Greek Nationalists खड़े होते हैं और 1821 में यहाँ पर लड़ाई के लिए struggle शुरू किया जाता है और यह finish होता है The Treaty of Constantinople 1832 में इसके बाद आता है the romantic imagination and national feeling romantic imagination कहा गया अपने देश के साथ जुड़ा होना अपने culture को प्यार करना अपनी भाषा को प्यार करना अपने symbols का respect करना बजाए किसी scientific या किसी logical theory के तो यह romantic आये यहाँ पर और इन्होंने देश की जो भक्ती थी देश भक्ती थी उसक और ज्यादा बढ़ा चड़ा कर लोगों को दिखाया और लोगों को उसके लिए जाग रूप किया इसमें लैंगुज ने इंपोर्टेंट रोल प्ले किया रश्यर का example आपने देखा था कि जब पोलेंड पर रश्या का occupation हुआ था तो यहाँ पर पोलिश लोगों ने अपन पोपलर रिवोल्ट में क्या रहा कि भूख कटनाई और रिवोल्ट का समय वो रहा थारा सुतीस का जब लोगों में पोपलेशन ज़्यादा थी लोगों गाओं को छोड़कर शहरों में आ रहे थे उनकी वेजस कम थी पैसा नहीं था खाने को कुछ नहीं था स्टेट NHकरते हैं और क्या डिमांड करते है नेशन स्टेट्ट पर्लैमनेटरी प्रिम्ट Cloudmood उसके साथ Anand लेकिन यह को डिस्बैंड कर दिया जाता है क्योंकि इसके पास सपोर्ट नहीं था गरीब लोगों का जो पीजेंट थे उनका तो फ्रैंक्फुर्ट पार्लेमेंट के बाद आता है तो जर्मनी को जो बनाया गया वार्मी का रूल इंपोर्टेंट रहा क्योंकि ओटमन बिस्मार्ट जो परशिया का था चीश मिनिस्टर परशिया का था उसने यहां पर वोर्ट लड़ी तीन वोर्ट लड़ी गई चीश मिनिस्टर काव और ने काव और ने युलिफाई किया इटली को और उसका पहला किंग मना विक्टर एमैनुवल टू जो पूरे इटली का राजा बना State Case of Britain, Britannia Case आपने देखा था कि इसमें कोई आजादी के लड़ाई वाली बात नहीं थी। यहां पर ब्रिटेन wLes England थी England की Parliament का काफी important role रहा है इसने Scotland को अपने अंदर मिलाया। इसने Ireland को अपने अंदर जबर्बस्ति मिलाया। और Scotland और Ireland के उपर खड़ा कर दिया English का पूरा एंपायर जिसमें English culture को prefer किया गया, English culture को importance दी गई, Scotland और Ireland के culture को crush कर दिया गया, दबा दिया गया. इसके बाद आता है, आर्टिस्टों ने कैसे देश को दिखाया दुनिया को, इन्होंने एक परसन का रूप दे गया, जैसे भारत माता, जर्मनी में, जर्मेनिया, फ्रांस में, मरियान, इस तरह से figure के थुरू देशों को दिखाया जाने लगा, ताकि लोग देश बक्ती को अ अच्छी भवश्य की उमीद करती है, वहीं imperialism सिर्फ अपनी territory को बढ़ाने में विश्वास रखता है, इसके बाद आता conflict in Balkan, बालकन एक ऐसा एरिया था जिसमें Albania, ग्रीस, बुल्गारिया, मैसेडोनिया, क्रोएशिया, बोस्निया, हर्जुगोवीनिया, सॉर्वेनिया, सर्विया, एन, मौन्टेन, गैरो, ये countries रही है, इस पर Russia, Germany, England, Austria, Hungary ये कमजा करना चाते थे, ताकि अपनी power को अपनी economy को बढ़ा सके, अपनी territory को बढ़ा सके, तो इनके बीच में खीचाता चली, लड़ाईया चली, और ये लड़ाईया लास्ट तक गई, First World War, तो First World War यहा इसके बाद आता है कि colonies में जो लोगों का रूल रहा है, यहां पर European power ने भारत जैसे देशों पर राज किया, वहां भी फिर nationalism के ideas को पहुचने में देर नहीं लगी, और Asia, Africa की colonies ने भी आजादी की मांग उठानी श्टार्ट करती है, और इस तरह से nation state जो है, युनिवर्सल बना बना. युए? This is the end of your chapter. तोमर्रों, वे भी दिस्क्राइब सब्सक्षर अवाद की ने क्यादि बना युए? अई टिल दे तूने लग्ण लग्ण युए हैं लोग्दार्ट यूए हैं जो आए हैं लूग्दार्ट डशकिस्ट बना कीवच्छिव.